नमस्कार दोस्तों, मैं Sonam Jain और आप सभी देख रहे हैं S J Sonam. S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी है शुभी ने कैसे सिखाया अपने पति को सबक। यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसी से मिलेंगी आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, अपनों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा, जिससे कहानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। शुभी अपने पति के ऑफिस से आने का इंतज़ार कर रही थी। बहुत देर हो गई, लेकिन सूरज अभी तक घर नहीं आए। शुभी चिंतित हो गई। उसने सूरज को फ़ोन लगाया, लेकिन फ़ोन बंद आ रहा था। कुछ देर में ही सूरज घर पर आ गए। शुभी ने सूरज से कहा, हाथ मुंह धोकर आइए, मैं खाना लगा देती हूँ। सूरज, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खाना खाकर आया हूँ। शुभी, आपने बताया नहीं था आपको कहीं जाना था? सूरज, नहीं, कहीं नहीं जाना था, वो तो दोस्तों ने कहा तुमने बहुत दिनों से पायती नहीं दी, तो आज मैंने उन्हें पायती दे दी। तब शुभी ने कहा, बहुत दिनों से क्या मतलब? अभी तो आपने एक हफ्ते पहले अपने दोस्तों को घर पर बुलाया था और हमने उन्हें बहुत अच्छी पायती दी थी, फिर आज पायती किस खुशी में? सूरज, तो क्या हुआ, दोस्त ही तो हैं, मांगी पायती तो दे दी। शुभी, आपके दोस्त आपको मूर्ख बना रहे हैं और आप मूर्ख बनते जा रहे हैं। वह आपसे फिजूल का खर्च करवाते हैं और आप करते हैं। सूरज, वो मेरे दोस्त हैं और अपने दोस्तों को पायती देना कोई गलत काम तो नहीं। शुभी, गलत काम नहीं, लेकिन फिजूल का खर्च करना तो गलत ही है ना, और ज़रूरत से ज़्यादा पैसा खर्च करना सही नहीं। पैसे हमें हमेशा संभाल कर रखना चाहिए, कल के दिन कोई मुसीबत आए तो फिर क्या करेंगे आप? आप जितना महीने का कमाते हैं वही अपने झूठे दिखावे पर खर्च कर देते हैं। आज आपको मेरी बातें समझ में नहीं आ रही हैं, लेकिन कल कोई मुसीबत आई तो आप बहुत पछताएंगे। मैं जानती हूँ आपका एक भी दोस्त काम में नहीं आएगा, क्योंकि यदि वह आपके सच्चे दोस्त होते तो आपको फिजूल खर्च करने से मना करते। सूरज, मैं कमाता हूँ तो खर्च करता हूँ, तुम्हें उससे क्या? और इससे मेरा रुतबा बढ़ता है। अपने दोस्तों में तुम क्या जानो, तुम तो गांव की हो, शहर में कैसे रहना पड़ता है यह तुम्हें क्या पता। शुभी, मैं भले ही गांव की हूँ, लेकिन अच्छे बुरे का अंतर बहुत अच्छे से जानती हूँ। आप शहर में रहकर भी इंसानों को समझ नहीं पाए। आपके दोस्त आपको मूर्ख बना रहे हैं, आपके पीठ पीछे हंसते होंगे, कहते होंगे सूरज को मूर्ख बनाना कितना आसान है, अपने झूठे रुतबे के लिए उससे चाहे जितना खर्च करा दो, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता।
सूरज चिल्लाकर, अब तुम कुछ ज़्यादा ही बोल रही हो। सुभी, सच बोल रही हूँ, इसलिए आपको करवा रख रहा है। सूरज, तुमसे बात ही करना बेकार है, मैं थक चुका हूँ, मैं जाकर सो रहा हूँ। सुभी, आपको कैसे समझाऊँ, आपके दोस्त आपको मूर्ख बना रहे हैं, वह सिर्फ आपसे पैसों के लिए ही दोस्ती किए हुए हैं। कुछ दिनों बाद सूरज के दोस्त का फोन आता है। वह सूरज से कहता है, मुझे दस हजार रुपयों की ज़रूरत है, क्या तुम मुझे दे सकते हो? सूरज, क्यों नहीं, तुम घर पर आ जाओ, मैं तुम्हें पैसे दे देता हूँ। ये सब सुभी भी सुन रही थी और वह सूरज से मना करती कि आप पैसे नहीं देंगे, अभी आपके इसी दोस्त ने आपसे कुछ दिन पहले पाँच हज़ार रुपये मांगे थे और आज आप दस हज़ार रुपये दे रहे हैं। सूरज, तुमसे कितनी बार कहा है कि मेरे और मेरे दोस्तों के बीच मत आया करो, तुम्हें तो हर कोई गलत ही रखता है। यदि अब उसे पैसों की ज़रूरत है तो मैं उसे पैसे दूंगा ही। सुभी जानती थी सूरज से कुछ भी बोलना बेकार है, इसलिए वह शांत होकर अपना काम करने रखती। सूरज का दोस्त आता और पैसे लेकर चला जाता, लेकिन अब सुभी सोचती कि यह सब ज़्यादा दिनों तक नहीं चलने देना चाहिए। वह कुछ ऐसा करना चाहती थी जिससे सूरज के सामने उसके दोस्तों की असलियत आ जाए, लेकिन सुभी की लाख कोशिश करने के बाद भी सूरज उसकी बात नहीं सुनता, उल्टा उसी पर गुस्सा होता। यदि मैं कमाता हूँ तो अपने दोस्तों के लिए खर्च भी कर सकता हूँ, मुझे अपने पैसे खर्च करने के लिए किसी की भी आज्ञा की ज़रूरत नहीं है। रोज रोज की लड़ाई झगड़ों से अब सुभी भी परेशान हो चुकी थी, इसलिए उसने सूरज से इस विषय पर बात करना ही बंद कर दिया। अब उसने सोच लिया था, इन्हें अब मैं नहीं समझा सकती, इन्हें तो वक्त ही समझाएगा। एक दिन फिर सूरज देर रात अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर कर घर आया। घर आकर वह देखता है कि सुभी बेहोश पड़ी हुई है। सुभी को बेहोश देखकर सूरज के होश उड़ जाते और वह जल्दी से अपने परिचित डॉक्टर को बुलाता। डॉक्टर घर पर आकर सुभी को दवाई देते जिससे वह होश में आ जाती। डॉक्टर सूरज से कहते, कर आप इन्हें हॉस्पिटल लेकर आइए, मैं इनका चेकअप करना चाहता हूँ जिससे पता चल सके ये किस वजह से बेहोश हुई हैं। सूरज दूसरे दिन ऑफिस से छुट्टी लेकर सुभी को हॉस्पिटल लेकर जाता, जहां डॉक्टर सुभी का चेकअप करते। रिपोर्ट दो दिन बाद आने की थी। दो दिन बाद जब सूरज अपने ऑफिस में काम कर रहा था तब उसके पास डॉक्टर का फ़ोन आता और वह बताते कि सुभी बीमार है और उसका ऑपरेशन होना ज़रूरी है, जिसके लिए दो लाख रुपए की ज़रूरत है। ऑपरेशन एक हफ्ते के अंदर हो जाना चाहिए वरना सुभी की जान को भी खतरा हो सकता है। सूरज, इतनी जल्दी दो लाख रुपए कहाँ से लेकर आऊँ? सूरज तो अपने महीने की सैलरी में से कुछ बचाता भी नहीं था। तभी वह अपने दोस्त के पास जाता और पैसे मांगता। सभी दोस्त कोई ना कोई बहाना बनाकर मना कर देते। जब वह अपने खास दोस्त समीर के पास जाता और कहता, तुम तो मेरी मदद कर दो, मैं तुम्हें पैसे बहुत जल्द लौटा दूँगा। समीर, तुम और पैसे? बहुत जल्द लौटा दोगे। यदि तुम पैसों को हिसाब से खर्च करते तो आज तुम्हें पैसे मांगने की भी ज़रूरत नहीं होती। और कहता, हम सबसे ज़्यादा सैलरी तुम्हारी है। समीर सूरज से कहता, मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकता क्योंकि मुझे विश्वास है कि तुम अपने झूठे दिखावे और हम सब की बातों में आकर फिजूल खर्च करते रहोगे और मेरे पैसे कभी नहीं लौटा पाओगे और मैं अपने पैसे डुबा नहीं सकता। सूरज की आज आँखें खुल चुकी थी और आज उसे शुभी का कहा हुआ एक एक शब्द याद आ रहा था। जब शुभी ने सूरज से कहा था, जिस दिन तुम्हें अपने दोस्तों की असलियत पता चलेगी उस दिन तुम बहुत पछताओगे। लेकिन शायद यह तो शुभी भी नहीं जानती थी कि असलियत इस तरह पता चलेगी। सूरज दुखी होकर घर आता। घर पर आकर देखता कि शुभी सो रही है। वह जाकर शुभी के पास बैठता, उसके सिर पर हाथ फेरता और उसका हाथ पकड़ कर कहता कि तुम सच कहती थी कि पैसे हमें संभाल कर रखना चाहिए, यह हमारे बुरे वक्त में काम आते हैं। दोस्त हमें सच्चे बनाने चाहिए जो हमें मुसीबत के वक्त सहारा दे सके। तुमने सच कहा था, यह सब मेरे सच्चे दोस्त नहीं हैं। यदि होते तो आज मेरा साथ देते। मैं तुमसे ना जाने क्या क्या कहता रहा, तुम्हें गाँव की गंवार लड़की कहता रहा, लेकिन तुम तो मुझसे बहुत अधिक समझदार हो। तुम जानती थी और तुम मुझे बार बार समझाती थी, लेकिन फिर भी मैं तुम्हारी बातें सुनता ही नहीं। अपने घमंड में, अपने झूठे दिखावे में और अपने झूठे दोस्तों की बातों में मैंने तुम्हारी एक ना सुनी और उसकी यही सजा है। लेकिन मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। सच कह रहा हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। हाँ, गुस्से में मैं तुमसे कुछ ज़्यादा कह देता हूँ, लेकिन मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, अपनी जान से भी ज़्यादा। तभी शुभी आँखें खोलती और सूरज के आँसू पोंछते हुए कहती, जानती हूँ कि तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, इसलिए तुम्हें छोड़कर भी नहीं जा सकती। मुझे कुछ नहीं हुआ है, मुझे कोई बीमारी भी नहीं है। सूरज, फिर डॉक्टर ने तो कहा था कि तुम बीमार हो, वही सब क्या था? तब शुभी ने कहा, मैं तुम्हें सबक सिखाना चाहती थी, पैसों की अहमियत समझाना चाहती थी और सबसे महत्वपूर्ण तुम्हारे झूठे दोस्तों का असली चेहरा दिखाना चाहती थी। इसलिए मैंने उस दिन बेहोश होने का नाटक किया और अपने परिचित डॉक्टर सुनील से कहा कि आप सूरज से कहिए कि मैं किसी बीमारी से गुजर रही हूँ जिसके लिए दो लाख की आवश्यकता है। डॉक्टर सुनील तुम्हारे अच्छे दोस्त हैं, इसलिए उन्होंने मेरी बात भी सुन ली।
सुबी और सूरज से कहती, मुझे माफ़ कर दो, मेरा इरादा तुम्हारा दिल दुखाना नहीं था, मैं तो सिर्फ तुम्हें सच दिखाना चाहती थी। सूरज, माफ़ी तो मुझे मांगनी चाहिए, तुम मुझे हर बार समझाती रही कि मैं गलत कर रहा हूँ, मुझे पैसों की अहमियत सीख लेना चाहिए, झूठा दिखावा करके अपने झूठे दोस्तों की बातों में नहीं आना चाहिए, लेकिन मैं तुमसे ना जाने क्या क्या कहता गया, फिर भी तुम मेरा साथ हमेशा देती रही। तुमने अच्छा ही किया जो मुझे सबक सिखाया। अब मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं कभी भी फिजूल खर्च नहीं करूँगा, पैसों की अहमियत समझूंगा। और उसके बाद सूरज ने अपने मतलबी दोस्तों से बात करना कम कर दिया और पैसों की भी बचत करना सीख गए। दोस्तों, पैसे और समय को कभी भी बर्बाद नहीं करना चाहिए। किसी के भी दिखावे में पैसा खर्च करना सबसे बड़ी मूर्खता है। आप सभी की इसके बारे में क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। और हाँ, कहानी पसंद आई हो तो अपनों के साथ शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.